वो भी पहुँच गए है सोलो ट्रेवलर जीत तो आपका स्वाधत है इस तूर्सुरूत रोड़ पार हाई गाईज वेलकम टू दे ब्लॉग और आज हूं करने वाले हैं एक्सप्लोर पाम बीच रोड को यह देखिए हमारी दो वाइक्स तयार हैं यह है सुमी साहब की जावा फोटेटू और यह है अपनी बुल-बुल थरंडबट 350 तो इन दो वाइक्स पे हम करेंगे एक्सप् दिरंगा जंडा और यह है रोड पाम बीच रोड यह देखें जी यह है स्पार्टन की पाइक जावा फॉट्र क्लासिक लिजेंड्स और यह इन्होंने किया है इदर शिर जैन्थी के प्लक्ष में स्वाजी महाराच का एक जंडा और यह भी नया एडिशन गोप्रो पास्त तौनों बेफ रेड़ी है पने एक्स्टोन के लिए तो जी यह है हमारा पहला पॉइंट जिसको बोलते है फ्लैमिंगो पॉइंट जब आप पाम बीच रोड पे नवीम भई महानगर पालिसिका से वाशी की तरफ चलेंगे तो डीपीए स्कूल बढ़ता है और यह देखे फ्लैमिंगो का पूरा जुन यहां बैठा हुआ है और जो भी लोग प्रकटी प्रहमी है यह जिनको यह बर्ट्स को देखने में अच्छा लगता है उनके लिए नवीम भई में यह एरिया काफी अच्छा है और सरकार ने भी नवीम भई को फ्लैमिंगो के ल बैट्लेंड वगेरा है यह उनके लिए बना रहे हैं तो काफी प्रसिद एरिया है यह यह जो पॉइंट है यहाप आपको सटर्डे संडे को अच्छी कासी बीड मिलेगी काफी लोग आते हैं यहाप यह बर्ड वाचिंग के लिए और काफी शान्त एरिया है अगर आप यह है यह है काम बीच रोड पीछ आपको दिख रहा है ते रंगा वहां से हम लोग आई थे हैं यह रहे है दो हजार फास बदिंग हो यह चोटा बर्डी है तो जी हम पहुंच गें अपनी लोकेशन नुबर टू पर जो है आई नेस चानक्या के पास में यह देखिए संसेट होने वाला था और अल्टिमेट लोकेशन थी यह भी प्रसित इस्थान है यहां पर भी नविंबई में काफी फ्रमी गोस दिखते हैं और देखिए जो रा सब्सक्राइब गड़ेट्स की ट्रेनिंग होती है और एक उच्छे बच्चे यहां पर क्रिकट कहले होते हैं और बच्चों क्रिकट खेलते देख हमारे अंदर का भी जो जाग उठा और मैंने गोला भाई एक बॉल तो खेलने को मिल जाने है बनता है एक बाल एक बाल एक सब्सक्राइब बनाना चलेगा है हम लोग हम लोग यह तरह है आई लाव नंग बंबई पाम बीच और इस तरह का प्ष्पने सारा यह भाई हमारा फोटोग्राफर इसकी नौकरी पकिये कर दिया हमने और इदर सोमी साब पोस्ट देते हुए आई लाव नभी मबई के साथ तो गाइस हम लोग आया इदर नभी मबई के जुएल यह जो नरूल तालाब है इसके पास जुएल अप नभी मबई यह देखे पीछी जे स्टैची देख रहे है इसका नाम है विचारक यह विचार कर रहे हैं और हम आपको दिखाते हैं आग दिखिश रणाओं में बिदा लेने वाले हैं इसके इतना अल्टिमेट नजा रहा है और डिखे पामवी चिरोट इस तरह का मसान इसतारा है अटाशकॉस का कि हमारी फुल फुल एंड ब्लैक बीस्ट कड़े हैं सावी साथ कड़े साथ में इसका रिफ्लेक्शन हो देगी कि इतना शामदार लगना है और उन विल्डिंगे पीछे खूब सुरुफ है दर्वी पहाडियां और भी खूब सुरुफ लगने हैं इसका शोबा को और चार च यह देखिए नरुन तालाब शाम के समय कितना शान्त और कितना बढ़िया दिखता हुआ और आसपास की जो बिल्डिंग से उनकी परच्छा ही दिख रही है जो बहुत ही बढ़िया लग रही है और अल्टिमेट नजारा यहां आप आएंगे तो इंजोई करेंगे यह जो काफी अच्छी चीज़ है यह जो नवी मंबई है इसका भारतिय सुच्छता सर्वेक्शन में जो रैंकिंग है हमेशा अच्छा रहता है और काफी साफसफाई वाला शहर है अगर इसमें देखेंगे भी आसपरस तो आपको काफी साफसफाई मिलेगी और काफी बनाया हुआ है तो रहने के साफसे अच्छी खासी रैंकिंग है इसकी काफी अच्छा शहर है और यह देखें यहां के शांत के समय कुछ प्रैमड़्स और अभी हम आगे हैं इसको बोलते हैं यह साइक्लिस का स्टेची तोबारा उसी लोक्वेशन पर नविम भई महानगर पारिकागी बिल्टी के सामने हैं और काफी अच्छा शान्त माहूल था इसकल और बस अभी हम लोग वापस उतलने वाले हैं व्लॉक को समप्त करते हम दितने हैं आपसे सो गाइज आज का हम अपना ट्रिप समप्त कर रहे हैं आज हमने एक्स्प्लोर किया फ्लैविंग पॉइंट नरूल और ज्वैल अफ मुंबई और वापस यहां नविम भई ब्यम्सी में आचके हैं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो इसको लाइक कीजिए सब्स स्पार्टन एंड सोलो ट्रैवलर जीत तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में तब तक की लिए बाबाए ठटा जै भारत जै श्री राम जै श्री राम बंदे मात्रा हर हर महा दे हर हर महा दे बाइ